डियर स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग. मैं Dr Rosy Shah. अपनी लास्ट क्लास में मैंने B.A Third ईयर के फर्स्ट पेपर में सामाजिक विचारक मैक्स वेबर के सामाजिक क्रिया के सिद्धांत को शुरू किया था। आज उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको सामाजिक क्रिया की विशेषताएं बताने जा रही हूँ। सामाजिक क्रिया की विशेषताएं। मैक्स वेबर ने अपनी सामाजिक क्रिया की अवधारणा को अपनी पुस्तक the theory of social and economic organisation में प्रस्तुत किया है। इस पुस्तक के बारे में मैं आपको अपने पूर्व के व्याख्यान में विस्तार से बता चुकी हूँ। आपने इस पुस्तक में सामाजिक क्रिया सिद्धांत की अत्यंत विस्तृत एवं वैज्ञानिक व्याख्या प्रस्तुत की है। मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रिया की अवधारणा को समझने के लिए इसे पांच भागों में बांटकर समझाया है। मैक्स वेबर के अनुसार क्रियाओं का ये वर्गीकरण वस्तु के साथ संबंध पर आधारित है। पार्सन्स ने, टालकट पार्सन ने इसे अभिमुखता का प्रारूप माना है एवं मिल्स ने इसे प्रेरणा की दिशा कहा है। मैक्स वेबर के सामाजिक क्रिया के वर्गीकरण को समझने से पहले हम सामाजिक क्रिया की अवधारणा को समझ लें। वेबर के अनुसार किसी क्रिया को सामाजिक क्रिया मानने से पूर्व हमें पांच बातों का ध्यान रखना चाहिए। अब इन विशेषताओं को मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ दूसरों के प्रति उन्मुख। वेबर ने लिखा है कि सामाजिक क्रिया दूसरों के संभावित भूत, वर्तमान या भविष्य के व्यवहारों की ओर उन्मुख होती है। आपका कहना है कि सामाजिक क्रिया में दो या दो से अधिक व्यक्ति होने चाहिए। ये आपस में एक दूसरे के व्यवहार को प्रभावित भी करें। सामाजिक क्रिया परिचित या अपरिचित के साथ भी हो सकती है। क्रिया भूत, वर्तमान या भावी अनुमानित व्यवहार के द्वारा भी प्रभावित हो सकती है। इसका उदाहरण मैं आपको बताती हूँ। भूतकाल में किए गए हमले के कारण बदला लेने के लिए जैसे जब हम कोई क्रिया करते हैं तो वह क्रिया भूतकालीन क्रिया है। वर्तमान में रक्षा के लिए यदि हम कोई क्रिया करते हैं तो वह क्रिया वर्तमानकालीन क्रिया है। तथा भविष्य में हमले से सुरक्षित रहने के लिए यदि हम कोई क्रिया कर रहे हैं तो वह क्रिया भविष्यकालीन क्रिया है। यानी कि क्रिया का संबंध भूत, वर्तमान या भविष्य से हो सकता है। आपने मैक्स वेबर ने अपनी पुस्तक में एक और उदाहरण द्वारा भी इसे समझाया है।
वेबर कहते हैं कि मुद्रा विनिमय का साधन है, जिसे प्रत्येक कर्ता भुगतान के रूप में स्वीकार कर लेता है, क्योंकि उसे आशा है कि भविष्य में अपरिचित लोग अवसर आने पर मुद्रा को विनिमय, मुद्रा विनिमय को स्वीकार कर लेंगे। इस विशेषता के अंतर्गत जो बताने का प्रयास मैं कर रही हूँ वो ये है कि क्रिया का संबंध भूत, वर्तमान या भविष्य से हो सकता है। यदि हम किसी पुरानी दुश्मनी का बदला लेने के लिए कोई क्रिया करते हैं तो वह भूतकालीन क्रिया है। यदि हम भविष्य में होने वाली किसी परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वह भविष्यकालीन क्रिया है। इसी प्रकार ड्रिल मास्टर के निर्देशानुसार यदि हम कहीं ड्रिल कर रहे हैं तो वह वर्तमानकालीन क्रिया है। चलिए अब दूसरी विशेषता जानते हैं। प्रत्येक प्रकार का नहीं, प्रत्येक क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं होती। वेबर ने सामाजिक क्रिया की ये दूसरी विशेषता बताई। प्रत्येक प्रकार की क्रिया, यहाँ तक कि बाह्य क्रिया भी वर्तमान चर्चा के अर्थ में सामाजिक नहीं है। आपने स्पष्ट करते हुए लिखा है कि बाह्य क्रिया यदि पूर्ण रूप से जड़ अथवा निर्जीव वस्तुओं के प्रति उन्मुख है तो वह असामाजिक क्रिया है, यानी वो क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं है। सामाजिक क्रिया की रचना व्यक्तिनिष्ठ दृष्टिकोण करता है जब वह दूसरों के व्यवहार के प्रति उन्मुख होता है। धार्मिक व्यवहार सामाजिक क्रिया नहीं है। यदि ये केवल ईश्वर का ध्यान लगाकर कोई व्यक्ति बैठा है या एकांत में प्रार्थना कर रहा है, आराधना कर रहा है, तो वह ईश्वर के प्रति उसकी प्रार्थना या आराधना के रूप में की जाने वाली क्रिया है, लेकिन सामाजिक क्रिया नहीं है। यदि मैं इसे एक थोड़ा विस्तार से बताना चाहूँगी, ईश्वर की आराधना करना, नमाज़ पढ़ना, अकेले में समाधि लगाना सामाजिक क्रिया नहीं है, लेकिन यदि ब्राह्मण के कहने के अनुसार पूजन करना, मुल्ला के कहने अनुसार नमाज़ पढ़ना सामाजिक क्रिया है, क्योंकि कर्ता के ये व्यवहार अन्य व्यक्तियों, अन्य व्यक्ति मतलब ब्राह्मण या मुल्ला के व्यवहार से संबंधित है, तो ऐसी क्रिया कौन सी कहलाएगी? तो वह सामाजिक क्रिया कहलाएगी। अब मैं आपको तीसरी विशेषता बताने जा रही हूँ। प्रत्येक प्रकार का मानवीय संपर्क सामाजिक नहीं होता। वेबर लिखते हैं, मानव प्राणियों का प्रत्येक प्रकार का संपर्क सामाजिक लक्षण वाला नहीं होता है। वह उसी सीमा तक सामाजिक कहलाएगा जहाँ तक कर्ता का व्यवहार अर्थपूर्ण तरीके से दूसरों के व्यवहार के प्रति उन्मुख होता है। और आपने इसका उदाहरण भी दिया है। जैसे अगर दो साइकिल चलाने वाले आपस में टकरा जाते हैं, टकरा जाते हैं तो ये प्राकृतिक घटना जैसी बात है। लेकिन यदि आपस में टकराने वाले मतलब जो साइकिल चला रहे हैं चालक, जो दोनों आपस में टकरा गए और आपस में हाथापाई करने लगते हैं, गाली गलौज करने लगते हैं, मारपीट करने लगते हैं या मित्रतापूर्ण बातचीत उनमें होने लगती है तो ये क्रिया सामाजिक क्रिया कहलाएगी। यानी अगर वो केवल मात्र टकरा गए हैं तो वह एक सामाजिक क्रिया नहीं है। लेकिन यदि उनमें आपस में हाथापाई, गाली गलौच, मारपीट, मित्रतापूर्ण व्यवहार हो रहा है तो वह क्रिया सामाजिक क्रिया कहलाएगी। अब मैं अगली विशेषता आपको बताती हूँ, सामाजिक क्रिया समरूप नहीं होती। वेबर अपनी पुस्तक में लिखते हैं, सामाजिक क्रिया ना तो अनेक व्यक्तियों द्वारा की जाने वाली एक सी क्रिया को कहते हैं और ना ही उस क्रिया को कहते हैं जो केवल दूसरे व्यक्तियों द्वारा प्रभावित है। आपने इसे उदाहरण द्वारा स्पष्ट किया है। जैसे बरसात या वर्षा हो जाती है और सड़क पर लोग छाता खोल लेते हैं। इस प्रकार की क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं कहलाएगी, क्योंकि छाता खोलने वाले लोगों की क्रियाएँ एक दूसरे की क्रियाओं को प्रभावित नहीं कर रही हैं। छाता उन्होंने इसलिए खोला है क्योंकि वे वर्षा से अपनी रक्षा कर रहे हैं, बरसात बरसात से बचना चाहते हैं। इसी कारण उनकी क्रियाएँ एक सी हैं। उन लोगों ने वर्षा से प्रभावित होकर छाता खोला है, ना कि एक दूसरे को देखकर छाता खोला है। यानी कोई भी दूसरे की क्रिया से प्रभावित नहीं हो रहा है, उनमें परस्पर अर्थपूर्ण क्रिया नहीं हो रही है। इसलिए एक सी या समरूप क्रियाएँ ज़रूरी नहीं है कि सामाजिक क्रिया ही हों। अनुकरणात्मक क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं है। मैक्स वेबर ने अपनी पुस्तक में ये भी स्पष्ट किया है कि केवल दूसरों की क्रियाओं का अनुकरण मात्र, नकल करना यानी अनुकरण मात्र ही सामाजिक क्रिया नहीं हो सकता जब तक कि वह अन्य व्यक्ति की, जिनकी, जिसकी नकल कर रहा है या जिसका अनुकरण कर रहा है, की क्रिया से अर्थपूर्ण संबंध ना रखता हो अथवा उसकी क्रिया द्वारा अर्थपूर्ण रूप से प्रभावित ना होता हो। इसका उदाहरण बताने जा रही हूँ, समझिए। जैसे नदी में तैरते समय कोई व्यक्ति सामने तैरने वाले व्यक्ति की नकल करके तैरना सीखता है तो ये क्रिया सामाजिक क्रिया नहीं कहलाएगी, क्योंकि नकल करने वाले का कार्य आगे तैरने वाले के व्यवहार या क्रिया से किसी रूप से संबंधित नहीं है। लेकिन यदि तैरने का प्रशिक्षण देने वाले व्यक्ति का अनुकरण करके तैरना सीखा जाए तो ये क्रिया सामाजिक क्रिया कहलाएगी, क्योंकि वह व्यक्ति उस प्रशिक्षक से अर्थपूर्ण ढंग से संबंधित है। मैक्स वेबर ने उपरोक्त पाँच विशेषताओं का वर्णन किया है, लेकिन इन विशेषताओं के अतिरिक्त सामाजिक क्रिया की कुछ और विशेषताएँ भी हैं, जिनका वर्णन मैक्स वेबर के विभिन्न लेखों तथा पुस्तकों के अध्ययन में मिलता है। आपके तथा आधुनिक समाजशास्त्रियों के अनुसार कोई भी क्रिया तब सामाजिक क्रिया कहलाएगी जब तीन शर्तें पूर्ण करती हो। अब इन तीनों शर्तों के बारे में आपको बताने में जा रही हूँ। कर्ता और प्रतिकर्ता का होना। कर्ताओं और प्रतिकर्ताओं का होना भी इसी के अंतर्गत आता है। सामाजिक क्रिया में एक या अनेक कर्ता तथा एक या अनेक प्रतिकर्ता होते हैं, जो एक दूसरे की उपस्थिति से अवगत होते हैं, तभी क्रिया हो सकती है। इनके संभावित रूप बताती हूँ मैं आपको, जैसे एक कर्ता एक प्रतिकर्ता, इसी प्रकार एक कर्ता अनेक प्रतिकर्ता, इसी प्रकार अनेक कर्ता एक प्रतिकर्ता और अनेक कर्ता अनेक प्रतिकर्ता में परस्पर सामाजिक क्रियाएँ होना संभव है। परिस्थिति। सामाजिक क्रिया के लिए दूसरी महत्वपूर्ण शर्त परिस्थिति का होना आवश्यक है, जिसमें कर्ता या कर्ताओं और प्रतिकर्ता या प्रतिकर्ताओं एक दूसरे की क्रियाओं को प्रभावित करने से संबंधित वस्तुओं और विशेषताओं की सुविधाओं से सुसज्जित हों तथा एक दूसरे को प्रभावित करने की क्षमता रखते हों। मूल्य, तीसरी शर्त, मूल्य, विश्वास तथा प्रतीक। सामाजिक क्रिया के लिए ये महत्वपूर्ण शर्त कर्ताओं और प्रतिकर्ताओं के बीच सामान्य मूल्य, विश्वास तथा प्रतीक होने चाहिए तथा उनमें आपस में आशाएँ और अपेक्षाएँ होनी चाहिए। सामान्य मूल्य, विश्वास और प्रतीक होने से ही सामाजिक क्रिया संभव हो पाएगी। ये शर्तें सामाजिक क्रियाओं में भिन्न भिन्न मात्रा में तथा भिन्न भिन्न अनुपात में देखी जा सकती हैं। Thank you.